जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2020 2021 का मैट्रिक एकजाम जो है कि बहुत ही आपके सही समय उसी समय पर होगा क्योंकि डमी कार्ड एडमीड कार्ड भी जारी कर दिया गया है रईस्टेशन भी जारी कर दिया गया है तो आपको मैं आपके इस यूटूब चैनल पर हिंदी इंगलिस दस और बारा का पढ़ने को मिलेगा तो आज आप लोग के बीच मैं दस का सिलेवस लेकर आया हूँ ताकि आप को बहुत अच्छे से जनकारी हो जाए कि दस क्लास का हिंदी कहां से 100 माक्स पूछे जाते हैं तो आप लोग को सभी लोग को पता होगा कि बिहार बोड ने बच्चों को सहुलियत के लिए 60 माक्स का अबजेक्टिव पूछता है लेकिन जिसमें आपको 85 माक्स का जवाब द पूछते हैं तो अबजेक्टिव 50 माक्स से आपको कहां कहां से पूछते हैं तो ब्याकरन से आपको अबजेक्टिव में 15 माक्स से पूछते हैं जो कि संग्या सर्वनाम किरिया विशेशन शमास शंदी कारक काल विप्रितारथक सब्द पर्यावची सब्द एक सब्द के अ आप लोग से पुछा जाता है और यह आपको 15 माक्स मिलेंगे और यह सभी आपके वस्तुनिट्स होंगे यानि कि आपसे परिभासा नहीं पुछा जाएगा नहीं केसी का भेद पुछा जाएगा और भेद भी पुछा जाएगा तो आपसे पुछा जाएगा यानि आपके सामने रहेगा तो 15 माक्स ऑबजेक्टिव हो गए और पास्ट पुछतक से 35 माक्स पुछे जाएगे जो कि 10 कलास के हिंदी पास्ट पुछतक में दो बुक चलती है पहले बुक का नाम है गोधली और दुसरे बुक का नाम पूरक पुछतिका व 12 पाट पढ़ने हैं और पद खंड यानि काब खंड पोईट्री सेक्शन में 12 पाट पढ़ने हैं तो गोधली से आपको मिलेंगे 25 इसमें आपको लेखक के बारे में लेखक किस चेप्टर का किस पाट का लेखक कौन है 20 के दात के लेखक कौन है या सिच्छा और संस्कृति के लेखा कौन है तो यही सब आपसे optional में पूछा जाएगा वन निका से भी पूछा जाएगा जिसमें पाच पाच पढ़ना है और यह से आपको 10 अंक मिलेगा तो objective में आपको ब्याकरन से 15 और 25 गोधली से और 10 वन निका से तो 15 और 25 आपको 40 हुए और 10 आपको वन निका से य तो subjective में भी 50 मांक होते हैं subjective means business जिसको लिखने पर मिलता है जिसके बारे में लिखना पड़ता है तो आपको अपठित गध्यांस जो आपको दो पूछा जाएगा और एक 10 मांक के होगा अपठित गध्यांस का मतलब है कि आपको ऐसे दो मतलब की topic मिलेंगे दो चीज पर आपको लिखा रहेगा और आप उसको कभी पढ़े नहीं रहेंगे और उपढ़ने के बाद आपको 200 सब्द में जो भी story रहेगा उसको पढ़ने के बाद आपको जो भी सवाल पुछा प्रचाने के और दो गध्यांस का जवाब देना है एक गध्यांस का दस March यानि तो गध्यांस का 20 March तो आपका 20 सब्जीक्टिव में मिल गए निवंद में आपको एक निवंद चे निवंद पूछा जाएगा लेकिं जवाब देना एक निवंद का इससे आपको 10 माक्स मिलेंगे 200 से 300 सब्द में लिखेंगे तो आपको 10 माक्स मिली जाएंगे फिर आप से पूछा जाएगा पत्र लेखन जो कि 5 माक्स का आएगा पत्र लेखन एक रिष्टेदारों के पास लिखा जाता है और एक ओफिस के लिए हम लोग लिखते हैं तो दोनों रहेगा आपके सामने अर्थवा में लेकिन आप किसी का एक जवाब देंगे आपको पांच माक्स मिलेंगे फिर आपके सामने लगुतर ये प्रस्ण जो कि पांच रहेंगे और दो-दो माक्स के पूछे जाएंगे तो आपके 10 अंक मिलते हैं और दिर खुतर ये प्रस्ण से आपको एक दिर खुतर ये प्रस्ण रहेगा जिससे 5 अंक मिलेंगे आपको तो इससे अपठीज गर्ध्यान से ले 20, निवन से 10, 30, पत्र लेखन से 5, 35, से 5 यानि 50 तो आपको सिलेवस बता दिया गया है बहुत ही अच्छे से आप लोग जान जाएए क्योंकि हम अब अपने यूटूब नए यूटूब चैनल पे आप लोग को तेंथ का हिंदी और इंगलिस सुरू करने चाहते हैं तो इससे आप चैनल को सब्सक्राइब कर दि धीरे धीरे सारे चैप्टर हम पढ़ाना स्टार्ट कर देंगे तो आप सब्सक्राइब कर देंगे तो बहुत ही आप सामने सब लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहेगा ठीक है डूंट फोर्गेट सब्सक्राइब माइन न्यू यूटूब चैनल एंड और डू नोट मिस मैं वीडियो ओके थैंक्स